दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में telmikind h tablet के बारे में। जानेंगे भाई इसकी क्या डोज होती है, कौन सी प्रॉब्लम में डॉक्टर इसको देते हैं, इसको क्या रोज लेना चाहिए, अगर इसकी डोज भूल जाए तो क्या होगा, इसमें सावधानी क्या बरतें, कितने दिन तक चल सकती है। सो वीडियो पूरा देखिएगा। दोस्तों telmikind एक ब्रांड आता है मैनकाइंड कंपनी का। ये telmikind h है। एच है इसका मतलब इसके अंदर दो एम जी में सोल्ट आते हैं, एक तो चालीस एम जी में आता है, एक साढ़े बारह एम जी में आता है। चालीस एम जी में इसके अंदर आता है टेलमिसार्टन और साढ़े बारह एम जी में आता है हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड, इसलिए इसको telmikind h कहते हैं। एच यानी हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड। तो डिटेल से समझेंगे। प्राइस की बात करूँ तो करीब करीब एक पत्ता जो कि दस टेबलेट का होता है अस्सी रुपये के आसपास ये दवाई की दुकान पर मिल जाता है। देखिए ये हाईली रिकमेंडेड होती है, यानी डॉक्टर इसको हाईली प्रिस्क्राइब करते हैं। लाइफ में कभी भी सेल्फ यूज नहीं करना है। आसानी से दवाई की दुकान पर मिल जाएगी डॉक्टर की पर्ची से। तो बात करते हैं भाई डॉक्टर क्यों देते हैं। तो दोस्तों टेलमिसार्टन जो होता है ना, ये हाई ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखता है, यानी हाई ब्लड प्रेशर में चलती है। अगर कोई मरीज है जिसको बीपी की प्रॉब्लम है तो वहाँ पर ब्लड प्रेशर को कम करने का काम ये करती है। हाई बीपी में चलती है, हाई बीपी को लो बीपी में करती है। अगर किसी का हाई बीपी रहता है तो उसको लो करती है। अगर आपको हाई बीपी है और डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब कर दिया है तो घबराने की बात नहीं है, आपको टेबलेट रोज लेना है, मिस नहीं करना है, ठीक है। कुछ हफ्ते, कुछ वीक, कुछ मंथ तक चलती है। अगर ब-, आपका लाइफ स्टाइल अच्छा है, आपका खाना पीना अच्छा है, आप अच्छा वॉक करते हो, घूमते फिरते हो, आप एक्सरसाइज करते हो, तो हो सकता है आगे जाके बंद हो जाए, बीपी आपका कंट्रोल हो जाए। अदरवाइज आपको टेबलेट हमेशा भी चल सकती है। अगर हमेशा चले तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी दवा है, नुकसान नहीं करती है। तो ब्लड प्रेशर को कम करके काम करती है। ये रोज़ लेनी पड़ती है क्योंकि एक टेबलेट का असर चौबीस घंटे तक ही रहता है, फिर चौबीस घंटे के बाद आपको दूसरी डोज लेनी ही पड़ती है, अदरवाइज बीपी बढ़ सकता है। तो डोज मिस नहीं करनी है, गलती से भूल जाओ तो जब भी आ जाए आप इस गोली का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड होता है ना, ये वाटर पिल होता है, पानी को भरने से रोकता है, ठीक है, ब्लड प्रेशर को भी कम करता है। तो इसका यूज ना कई प्रॉब्लम में भी और भी कर सकते हैं, जैसे कि स्किन के अंदर भी कर सकते हैं, फेफड़ों के अंदर पानी भर जाता है वहाँ पर भी कर सकते हैं। पानी को भरने से रोकता है और ब्लड प्रेशर को भी कम करता है। तो यहाँ पर बीपी की प्रॉब्लम में दिया जा, दिया जाएगा, बीपी के साथ दिया जाता है, बीपी को कम करता है। तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की बात नहीं है। अगर आपको डॉक्टर ने दे दिया है तो आप बेफिक्र रोज लीजिएगा। बात है भाई किस तरह से ले, तो देखिए इसकी एक टेबलेट होती है, एक टेबलेट ही होती है, नाश्ते के बाद लिया जाता है, सुबह नाश्ते के बाद खाने के बाद एक टेबलेट ली जाती है, खाली पेट नहीं लेना। इस दवा का यूज करने के बाद देखा गया कि चक्कर वगैरह आते हैं, ठीक है, नोजिया, हेडेक वगैरह हो सकता है। तो ये थोड़ी बहुत साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, थकान भी देखी जा सकती है। इनके अलावा तो ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं करती है, लेकिन ये भी बहुत ही कम चांस में कुछ पेशेंट में देखे गए हैं। हाँ, आपको ज़्यादा साइड इफेक्ट कर रही है तो डॉक्टर को बताना चाहिए।
बाय द वे ये करती नहीं है, काफ़ी अच्छी है, काफ़ी चलती भी है, ये अच्छा ब्रांड है, साइड इफेक्ट जल्दी से नहीं करती है। लेकिन टेबलेट अगर आपको डॉक्टर ने दी है तो आपको लेना ही पड़ेगा, अदरवाइज ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। दूसरा दोस्तों, ये स्ट्रोक की प्रॉब्लम में काम आती है। कहने का मतलब है ये बीपी से कनेक्ट होता है। अगर ब्लड प्रेशर ज़्यादा बढ़ जाता है तो स्ट्रोक का रूप ले लेता है, नस फट जाती है, ब्लीडिंग आ सकती है, तो स्ट्रोक ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा जब आपका बीपी कंट्रोल रहेगा। हार्ट फेलियर में भी यही होता है, ब्लड प्रेशर के कारण प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो ब्लड वेजुअल्स को रिलैक्स कर कर काम करता है वहाँ पर, तो हार्ट की प्रॉब्लम में भी डॉक्टर दे सकते हैं। साइड इफेक्ट आपको बता ही दिया, नोजिया हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, थकान रह सकती है, इनके अलावा कुछ नहीं होती है। सावधानी बस यही है, जब तक इसका यूज नहीं करना है तब तक डॉक्टर प्रिस्क्राइब ना करें, और हमेशा हाई ब्लड प्रेशर में ही इसका यूज़ किया जाता है, लो ब्लड प्रेशर में इस दवा का यूज़ नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। तो संपूर्ण रही होता telmikind h tablet के बारे में। यहाँ तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।